मुसावादा वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
मुसावादा वीरमणि सिक्खापदं
लगभग साठ हज़ार के करीब दिल्ली में बार काउंसिल में वकीलों का रजिस्ट्रेशन है। और दिल्ली में जो वकील हैं वो सबसे ज़्यादा हैं साठ हज़ार। और इस साठ हज़ार में समणों की संख्या भी बहुत है। बारह हज़ार तो शेड्यूल कास्ट ही हैं। अब आप लगा लीजिए बारह कास्ट, बारह हज़ार इसमें शेड्यूल कास्ट हैं तो इसमें ओबीसी कितने होंगे? फिर भी ये सारे के सारे जितने वकील हैं, जो बारह हज़ार हैं या जो ओबीसी के वकील हैं, वो कुछ समय बाद खत्म हो जाएँगे, जड़ से खत्म हो जाएँगे। वकील नाम की चिड़िया नहीं मिलेगी आपको जो हमारा वकील हो। वकील तो होंगे, मगर वकील होंगे सिर्फ़ उन लोगों के पास वकील होंगे, हमारे वकील नहीं होंगे। हमारे वकील जड़ से खत्म हो जाएँगे, कोई पढ़े लिखे भी होंगे तो अभी उनको कोई वकील नहीं कहेगा। उसका कारण है, वैसे तो वो अभी भी वकील नहीं है, बस कहते हैं वकील हैं। उसका कारण यह है कि जो किताब और जो संविधान उनको वकील बनाती है, उसको वो कहते हैं कि वो खतरे में है। और वो वकीलों की किताब है, सब जानते हैं क्योंकि कानून की किताब है और वकील को कानूनची बोलते हैं, कानूनविद बोलते हैं, कानून विधाता बोलते हैं, कानून ज्ञाता बोलते हैं, कानून को बोलते हैं। तो जब किताब ही खतरे में है तो वकील कैसे सुरक्षित हो जाएँगे? तो किताब हमारी जो हमारी किताब है वो खतरे में है तो जो हमारे वकील हैं वो भी खतरे में है। जब हमारी किताब की समीक्षा हो रही है तो हमारे वकीलों की भी समीक्षा होगी। और जब हमारे किताब को खत्म करेंगे तो हमारे वकील साथ में खत्म होंगे।
चलो जी।
ऐसा नहीं हो सकता कि हमारी किताब को खत्म करें वो लोग और हमारे वकील बचे रहें, क्योंकि हमारे वकील तो ऑलमोस्ट वैसे भी खत्म है। दिल्ली में बारह हज़ार शेड्यूल कास्ट के हैं, समण समाज में शेड्यूल कास्ट आता है। समण समाज में जो ओबीसी आता है या जो एसटी आता है उसके अलग हैं, उनकी संख्या और भी ज़्यादा है। बार काउंसिल के मालिक वही होने चाहिए जो समण लोग हैं, मगर बार बार काउंसिल में, बार काउंसिल में उनके मेंबर भी नहीं आते। ऐसी हालत है हमारी और ऐसी हालत है हमारे वकीलों की। ये उनकी बात मैं बता रहा हूँ आपको, जिनको आप ये कह सकते हैं कि ये बुद्धिजीवी हैं। मतलब जो कानून जानता है उसको तो कोई व्यक्ति ये कह ही नहीं सकता कि वो बुद्धिजीवी नहीं है। और बुद्धिजीवियों की हालत है कि बुद्धिजीवी भी इकट्ठे नहीं है। बाबा साहब ऐसे नहीं रोते थे कि मैं अपने पढ़े लिखे लोगों से परेशान हूँ। वो अगर रोते थे तो वो रोना आज भी उनका जारी है।
ये पूरे देश की हालत है और ये खाली वकीलों की हालत नहीं है। ये चाहे इंजीनियर्स हैं, चाहे और प्रोफेशन के लोग हैं, और उससे भी ज़्यादा हालत उनकी खराब है जो इनको जगाने वाले लोग हैं। ये जगने वाले और जगाने वाले सारे के सारे लोग जितने भी हैं, ये सब एक दूसरे को अंधकार में जगा रहे हैं। कोई इनको उजाला ना दे रहा है और ना ही इनको उजाला दे पा रहा जब बुद्धिजीवी किसी समाज का अंधेरे में हो और वही जागृत ना हो तो समाज के जागृत होने की संभावना ज़ीरो है। इसलिए बुद्धिजीवियों को बार बार सोचना चाहिए बार बार देख देखना चाहिए और अगर कानून के ज्ञाता हैं, कानून के जानकार हैं तो उन्हें तो युद्ध छेड़ देना चाहिए इस जागृति के लिए कि हमको इकट्ठा होना है तो हम बचेंगे। क्योंकि संविधान को बचाने की जब बात कोई वकील कहता है तो मैं उससे ये पूछता हूँ, बचाओगे कैसे? आज सात तारीख को और तेईस और छब्बीस तारीख को हम संविधान दिवस मनाते हैं और संविधान दिवस का मतलब है वकीलों का डे, यानी संविधान के जानकारों का, संविधान के पंडितों का, संविधान के ज्ञाताओं का डे। इसलिए ये वकीलों का दिन भी है, ये जजों का दिन भी है, ये कानूनविदों का भी है, जो इसके स्टूडेंट है उनका भी है, जो उसमें इंटरेस्ट लेते हैं उनका भी है और संविधान का दिन भी है। मगर ज़्यादा दिन तक रहेगा नहीं, क्योंकि पहले भी नहीं था। बाबा साहब से पहले कोई वकील ही नहीं था। मगर ऐसा नहीं है कि बाबा साहब से पहले वकील नहीं था, थोड़े समय तक नहीं था 405 साल तक। बुद्ध के समय बहुत वकील थे, बुद्ध तो खुद वकील थे, उनसे ज़्यादा तो कोई बहस करके कोई जीता भी नहीं, जितने तर्क उनके पास थे उतने तर्क किसी के पास थे नहीं, जितने बड़े ज्ञाता वो थे। और उसके बाद उन्होंने बहुत सारे वकील बनाए जिनको भिक्खु बोल बोला करते हैं, और वो ऐसे तर्कशील पैदा किए, ऐसे जानकार पैदा किए जो विनय के नियम और संघ के नियम जानते थे, जो समाज के नियम जानते थे, जो दुनिया के नियम जानते थे, कि लोग उनके चीवर को, कपड़ों को देख के भी नतमस्तक होते थे।